हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे मानसून के बारे में। मानसून किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा क्या होती है, मानसून बनने की प्रक्रिया क्या होती है, प्रोसीजर उसकी पढ़ेंगे। मानसून कितने प्रकार का होता है, टाइप्स ऑफ मानसून, दक्षिणी पश्चिम मानसून, उत्तरी पूर्वी मानसून, मानसून की शाखाएँ, ब्रांचेज ऑफ मानसून तथा मानसून से संबंधित अन्य तथ्यों के बारे में। सबसे पहले मानसून क्या होता है, किसे कहते हैं मानसून, क्या इसकी परिभाषा होती है। मानसून से तात्पर्य मौसमी हवाओं से होता है। मानसून शब्द की उत्पत्ति अरबी भाषा के शब्द मौसिम, जिसका अर्थ सीजन भी होता है, तो अरबी भाषा के शब्द मौसम से मानसून शब्द की उत्पत्ति हुई है। अब हम जानते हैं कि मौसमी हवाओं का उद्गम कैसे होता है और किस प्रकार ये मानसून आता है, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो हम बात करते हैं जैसे गर्मियों के गर्मियों का जो मौसम होता है उसमें ये हो गया पृथ्वी का हिस्सा और ये वाला हो गया महासागरीय हिस्सा, ये महासागरीय हिस्सा हो गया और ये पृथ्वी का हिस्सा हो गया। गर्मियों के मौसम में जब थलमंडल या फिर जो भूमि वाला भाग है उसका तापमान उच्च हो जाता है, तो तापमान जैसे ही बढ़ेगा तो वहाँ पे वायुमंडलीय दाब कम हो जाएगा और महासागर में भूमि की तुलना में तापमान कम रहता है, तो वहाँ पे वायुमंडलीय दाब ज़्यादा रहेगा। उससे क्या होगा, जो हवा होती है वो हमेशा अधिक वायु दाब से कम वायु दाब की तरफ या कम तापमान से अधिक तापमान की तरफ गति करती है। तो ये महासागर की तरफ से ये गति करने लगेगी भूमि की तरफ, और भूमि की तरफ गति करेगी तो फिर उधर की तरफ हवाएँ चलेंगी, वो हवाएँ भूमि में या अत्यधिक ऊँचे स्थानों पे जाने पे ठंडी हो जाती है, ठंडी होके बारिश करती है। तो इस तरह से गर्मियों में बारिश प्राप्त होती है। अब सर्दियों में क्या होता है, सर्दियों में भूमि का तापमान तो कम हो जाता है, लेकिन समुद्र का तापमान उसकी तुलना में ज़्यादा रहता है। तो उससे फिर वो वही होगा कि ज़्यादा वायु दाब से कम वायु दाब की तरफ हवाएँ गति करती हैं, इसलिए ये हवाओं की गति करने का क्रम साल भर चलता रहता है। और इस तरह से जब हवाएँ गति करती है तो उनके साथ वो जलवाष्प लाती है। जलवाष्प अगर ऊंचाई पे जाती है तो ठंडी होकर जलवाष्प का संघनन होकर बरसात होती है। मानसून दो प्रकार का होता है। एक होता है दक्षिणी पश्चिमी मानसून और दूसरा होता है उत्तरी पूर्वी मानसून। ये हम भारत के संदर्भ में बात कर रहे हैं तो भारत में दो प्रकार के मानसून होते हैं, एक होता है दक्षिणी पश्चिमी मानसून और दूसरा होता है उत्तरी पूर्वी मानसून। अब इन दोनों को विस्तार से हम समझते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं दक्षिणी पश्चिमी मानसून। अब ये भारत का मानचित्र है, इधर ऊपर की तरफ हो गया नॉर्थ, नीचे की तरफ हो गया साउथ, इधर हो गया ईस्ट और इधर हो गया वेस्ट। पूर्व, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। तो भारत के जो दक्षिण पश्चिम वाला हिस्सा है, ये वाला हिस्सा इसमें है अरब सागर, और भारत के नॉर्थ ईस्ट में, नॉर्थ ईस्ट में हिमालय है, ये वाला पूरा हिमालय है, जम्मू कश्मीर से लेके अरुणाचल प्रदेश तक। अब गर्मी के मौसम में जब भूमंडलीय भाग का या भूमि वाले भाग का जब तापमान अधिक हो जाता है तो इधर अरब सागर में जो पानी है उसका तापमान भूमि वाले तापमान की तुलना में कम रहता है, तो हवाएँ इधर की तरफ गति करने लगती हैं। तो इधर की तरफ से गति करती हैं तो ये हिस्सा हो गया साउथ वेस्ट, दक्षिण और पश्चिम, दक्षिण और पश्चिम। तो दक्षिण पश्चिम की तरफ से हवाएँ गति करके जो भारत में बारिश करती हैं, उन हवाओं को कहा जाता है दक्षिणी पश्चिमी मानसून। ये हवाएँ गति करते हुए पूरे भारत में बारिश करती हैं। भारत में पिचहत्तर प्रतिशत से अधिक वर्षा इसी मानसून से होती है, इसलिए इसको वर्षाकालीन मानसून मानसून भी कहा जाता है, क्योंकि यही वो टाइम पीरियड होता है जिसमें सबसे ज़्यादा बारिश होती है और ये कुल बार होने वाली बरसात का तीन चौथाई हिस्सा होती है, पिचहत्तर प्रतिशत इससे बारिश होती है। दक्षिणी पश्चिम मानसून भारत में एक जून को केरल के तट पर प्रवेश करता है। अब दक्षिण पश्चिम की तरफ से करता है तो सबसे पहले केरल आता है, केरल में ये एक जून को आ जाता है, फिर धीरे धीरे आगे की तरफ ये बढ़ता रहता है और देश के अलग अलग हिस्सों में अलग अलग समय पे ये आता है, लेकिन सबसे पहले एक जून को आता है केरल के तट पे। इस मानसून के आगे बढ़ने की रफ्तार औसतन 30 किलोमीटर प्रति घंटे होती है। इसकी रफ्तार कभी ज़्यादा कभी कम भी हो सकती है, लेकिन औसतन अगर इसको हम बोले तो 30 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ये आता है। यह दो शाखाओं में विभाजित है। अब ये दो शाखाएं कौन-कौन सी हैं, इनकी हम बात करते हैं। पहली आती है अरब सागर शाखा। अरब सागर की अरब सागर की शाखा से 80 प्रतिशत वर्षा होती है। और दूसरी है बंगाल की खाड़ी शाखा। बंगाल की खाड़ी से 20 प्रतिशत वर्षा होती है।
हम जैसे ये दक्षिण दक्षिण पश्चिम दिशा से जब मानसून आता है तो ये अरब सागर की तरफ से आता है, लेकिन इधर की तरफ से भी जो हवाएँ चलती हैं तो वो बंगाल की खाड़ी से होके इधर की तरफ चलेंगी, इधर की तरफ चलेंगी तो ये जो नॉर्थ ईस्ट वाला भारत का हिस्सा है उसमें बारिश करेंगी। तो इस तरह से दो शाखाएँ होंगी, एक हो गई अरब सागर की शाखा क्योंकि इधर अरब सागर है, और भारत के नॉर्थ ईस्ट के नीचे बांग्लादेश के नीचे जो बे ऑफ बंगाल है या बंगाल की खाड़ी है, उससे जो मानसून आता है वो शाखा हो गई बंगाल की खाड़ी की शाखा। अरब सागर की शाखा से अस्सी प्रतिशत बारिश होती है, बंगाल की खाड़ी से बीस प्रतिशत वर्षा होती है, और जो ये दक्षिणी पश्चिम मानसून से जो बारिश प्राप्त होती है वो कुल मानसून का पिचहत्तर प्रतिशत बारिश भारत में प्रदान करती है। मोटी मोटी बात करें तो एक जून को केरल के तट पर मानसून आ जाता है। औसतन इसकी रफ्तार होती है तीस किलोमीटर प्रति घंटे। इसकी दो शाखाएँ, अरब सागर की शाखा और बंगाल की खाड़ी शाखा। अरब सागर से अस्सी प्रतिशत वर्षा होती है, बंगाल की खाड़ी से बीस प्रतिशत वर्षा होती है। अब हम बात करते हैं उत्तरी पूर्वी मानसून की। ये भारत का उत्तरी हिस्सा हो गया और ये वाला पूर्व हो गया। जब मानसून, जो दक्षिणी पश्चिमी मानसून है, वो इधर की तरफ गति करता है, लेकिन जब तापमान उल्टा होने लगता है, मतलब भूमि पे कम और समुद्र की तरफ ज़्यादा होने लगता है, तो ये वापस घूम के इधर की तरफ हवाएँ चलने लग जाती हैं। ये हवाएँ जो चलने लगती हैं वो भारत के जो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु वाला हिस्सा है उसमें बारिश करती हुई जाती है, और कभी-कभी पश्चिमी विषुवत से भारत के अन्य देश, अन्य हिस्सों में भी बारिश होती है। तो ये हो गया नॉर्थ ईस्ट मानसून या उत्तरी पूर्वी मानसून। मुख्य मानसून होता है दक्षिणी पश्चिमी मानसून, जिससे भारत की पिचहत्तर प्रतिशत बरसात होती है। लेकिन जब मानसून चला जाता है तो उसके बाद आता है उत्तरी पूर्वी मानसून या नॉर्थ ईस्ट मानसून। तो इसको पुनरावर्ती मानसून या रिट्रीटिंग मानसून भी कहते हैं। यह देश के दक्षिण भाग में, जो भारत का जो साउथ वाला हिस्सा है, उसमें आंध्र प्रदेश व तमिलनाडु में वर्षा करता है। अब हम बात करते हैं मानसून से जुड़े कुछ तथ्यों के बारे में। अब हम सामान्यतः बात करते रहते हैं कि वो बारिश वाला दिन था या उस दिन बरसात हुई थी। तो एक दिन में जब ढाई एम एम वर्षा होती है, दो पॉइंट पाँच मिलीमीटर वर्षा होती है, तो उस दिन को बारिश वाला दिन कहते हैं या रेनी डे कहते हैं। तो किसी भी दिन को बारिश का दिन कहने के लिए हाँ ये ज़रूरी है कि उस दिन कम से कम ढाई ढाई मिलीमीटर वर्षा हुई हो, तब हम उसको रेनी डे कह सकते हैं। अगर ढाई एम एम से कम बारिश बारिश हुई है तो उसको रेनी डे नहीं कहेंगे।
ढाई एम एम वर्षा होनी चाहिए। भारत में औसतन तीन सौ पैंसठ दिन में से एक सौ दिन, एक सौ तीन दिन, एक सौ तीस दिन बारिश होती है या रेनी डे होते हैं। औसतन बात कर रहे हैं हम, ऐसा नहीं है कहीं कहीं पे तो 130 से ज़्यादा भी होती है और कहीं कहीं 30 दिन भी बारिश नहीं होती। भारत में औसत वार्षिक वर्षा 1190 मिलीमीटर तथा विश्व में औसतन बारिश होती है 1000 मिलीमीटर। जो विश्व का औसत है उससे 190 एम एम ज़्यादा बारिश होती है भारत में। भारत में राजस्थान, जो कि भारत के पश्चिमी हिस्से में एक राज्य है, उसमें पाँच सौ पचहत्तर एम एम वार्षिक वर्षा होती है। कुल मिला के सत्तावन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर ही उसमें बरसात होती है। अगर इसको एम एम में, मिलीमीटर में हम बोले तो पाँच सौ पचहत्तर मिलीमीटर बरसात होती है पूरे साल भर में। सर्दियों में होने वाली बरसात को मावठ कहा जाता है। जो सर्दी सर्दी में आमतौर पे बारिश नहीं होती, लेकिन जो भी दो चार जितनी बारिश होती है उनको मावठ कहा जाता है।